नमस्कार, Duniya Is Hafte कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं Amrit Upadhyay. पिछले हफ्ते की तीन बड़ी अंतर्राष्ट्रीय खबरों को लेकर आज हम फिर हाजिर हैं। आइए सबसे पहले तीनों खबरों पर एक नजर डालते हैं। सबसे पहले हम मध्य पूर्व एशिया में Iran और Saudi Arabia की अदावत की कहानी जानेंगे, फिर यमन के हूती विद्रोहियों की पूरी कहानी आपको बताएंगे और फिर एक ऐसे देश की कहानी जहां अभी भी राजा महाराजा का कॉन्सेप्ट बरकरार है। लेकिन आइए सबसे पहले Iran और Saudi Arabia की बात करते हैं। मध्य पूर्व एशिया हमेशा ही वैश्विक राजनीति के केंद्र में रहा है। यहाँ की राजनीति भी बेहद दिलचस्प रही है। हालांकि इस इलाके में लगभग सभी मुस्लिम देश हैं, लेकिन इनके बीच आपसी खटपट हमेशा ही दुनिया भर का ध्यान अपनी ओर खींचती रही है। इनमें दो ऐसे देश भी हैं जो हिंदुस्तान Pakistan जैसे धुर विरोधी हैं। दरअसल 2018 में Saudi Arabia Pakistan को कुल 6.2 अरब डॉलर का कर्ज और 3.2 अरब डॉलर का ऑयल क्रेडिट देने को तैयार हुआ था, लेकिन कश्मीर मुद्दे के चलते दोनों देशों में तनातनी हो गई, इसलिए यह करार ठंडे बस्ते में चला गया। लेकिन अब Saudi Arabia इस करार को पूरा करने पर राजी हो गया है। ऐसे में देखना होगा कि किन परिस्थितियों के चलते Saudi Arabia ऐसा करने को राजी हुआ। ऐसा माना जा रहा है कि Pakistan के साथ गलबहियां कर Saudi Arabia मध्य पूर्व में Iran के दमखम को चुनौती देना चाहता है। वह अपनी हैसियत को बढ़ाकर मध्य पूर्व में बिग ब्रदर की भूमिका में आना चाहता है। अब आप कहेंगे कि दक्षिण एशिया के देश Pakistan से हाथ मिलाकर Saudi Arabia मध्य पूर्व में अपनी सियासत कैसे चमकाएगा? इसके पीछे की गणित को समझने के लिए हमें पूरी राजनीति को समझना होगा। दरअसल जब डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के राष्ट्रपति थे तब अमेरिका और Saudi Arabia के रिश्ते बेहतर थे, लेकिन बाइडन के अमेरिकी राष्ट्रपति बनने के बाद दोनों देशों में तनाव देखा जा रहा है। फिर बाइडन Iran के साथ हुए 2015 के परमाणु समझौते पर लौटने की इच्छा पहले ही जाहिर कर चुके हैं, जबकि Saudi Arabia हमेशा ही इस समझौते के खिलाफ रहा है। उधर अफगानिस्तान से सेना की वापसी के बाद वहां Pakistan की भूमिका बढ़ने की उम्मीद जताई जा रही है। इसके पीछे वजह है कि सेना की वापसी के बाद वहां तालिबान के मजबूत होने की संभावना है और ऐसे हालात से मुकाबले के लिए अमेरिका को Pakistan की मदद की जरूरत होगी। ऐसे में Pakistan से Saudi Arabia की उम्मीदें बढ़ी हैं। इसके अलावा Pakistan दक्षिण पश्चिम में Iran के साथ सीमा साझा करता है। Pakistan के उस हिस्से में बड़ी शिया आबादी है। इन्हीं वजहों से Saudi Arabia को अमेरिका से ज्यादा Pakistan से उम्मीद है। इस बात की उम्मीद कि Pakistan के हाथ में हाथ डालकर वह अमेरिका को साधेगा और फिर Iran को चुनौती दे सकेगा।
अब यहाँ एक और बात उभरती है कि सऊदी अरब ईरान को चुनौती क्यों देना चाहता है? क्या ईरान के साथ सऊदी अरब की कोई पुरानी अदावत है? दोनों मुल्कों में आगे बढ़ने की होड़ की वजह है कि दोनों देश मुस्लिम दुनिया की दो बड़ी शक्तियाँ हैं। दोनों ही इस्लामिक देश तो हैं, लेकिन एक और सऊदी अरब जहाँ सुन्नी प्रभाव वाला है, वहीं ईरान में शिया दबदबा है। दरअसल लगभग पूरे मध्य पूर्व एशिया के मुस्लिम देशों में यह धार्मिक बंटवारा देखने को मिलता है। इन मुस्लिम देशों में कुछ में सुन्नी की आबादी ज़्यादा है तो कुछ में शियाओं की। इन देशों में ईरान और सऊदी अरब बेहद शक्तिशाली माने जाते हैं। इसलिए क्षेत्रीय प्रभुत्व को लेकर दोनों शक्तिशाली पड़ोसियों के बीच टकराहट लंबे समय से चल रही है। हालाँकि दशकों पुराने इस संघर्ष के केंद्र में धर्म तो है ही, लेकिन इसकी दूसरी वजह भी हैं। यहाँ यह भी समझ लीजिए कि पूरी दुनिया में मुस्लिमों में सुन्नी और शिया पंथ में बंटवारा है, लेकिन इनमें सुन्नी की तादाद ज़्यादा है। दुनिया भर में मुस्लिमों की आबादी करीब एक दशमलव आठ अरब है, जिसमें करीब नब्बे फ़ीसदी सुन्नी है और दस फ़ीसदी ही शिया हैं। यही कारण है कि ईरान, इराक, अजरबैजान और बहरीन जैसे चुनिंदा मुल्कों में ही शिया मुस्लिमों की तादाद ज़्यादा है। लेकिन इसमें शिया बाहुल्य ईरान इन देशों में सबसे ज़्यादा ताकतवर है। दूसरी ओर इस्लाम का जन्म स्थल होने की वजह से सऊदी अरब इस्लामिक दुनिया की सबसे अहम जगहों में से एक है। यही कारण है कि यह देश खुद को इस्लामिक दुनिया के नेता के रूप में देखता है। हमने पिछले एपिसोड में ईरान की कहानी में इस्लामिक क्रांति के बारे में आपको विस्तार से बताया था। अगर आपने उस एपिसोड को नहीं देखा है तो उस एपिसोड का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उन्नीस में ईरान में हुई इस क्रांति से ही सऊदी अरब के नेतृत्व को चुनौती मिली। दरअसल सऊदी अरब में शुरू से ही राजतंत्र रहा है, सिर्फ़ अरब ही नहीं, बल्कि मध्य पूर्व के कई अरबी मुल्कों जैसे कि ओमान, कतर, बहरीन वगैरह में अभी भी राजतंत्र है। लेकिन उन्नीस की इस्लामिक क्रांति ने ईरान से राजशाही को उखाड़ फेंका था और वहाँ इस्लामिक गणराज्य की स्थापना हो गई थी। इससे इस क्षेत्र में एक नए तरह का राज्य बना जो लोकतांत्रिक व्यवस्था का हिमायती था। ईरान के भीतर और बाहर क्रांति के समर्थकों ने इस क्षेत्र में राजशाही को उखाड़ फेंकने और वहाँ इस्लामिक गणराज्य स्थापित करने की अपील करनी शुरू कर दी। इससे ईरान के कई पड़ोसियों, सऊदी अरब, कुवैत और इराक के साथ साथ अपनी ऊर्जा जरूरतों के लिए मध्य पूर्वी तेल पर निर्भर पश्चिमी देशों को चिंतित कर दिया। खासकर सऊदी अरब को इस क्रांति से ज़्यादा चुनौती मिली। इसकी वजह थी कि यहाँ राजशाही व्यवस्था थी और इसे अरब देशों में अपनी लीडरशिप खोने का डर था। सिर्फ़ सऊदी अरब ही नहीं, बल्कि मध्य पूर्व के इस अहाते में एक और भी देश था जिसके राष्ट्रपति के माथे पर चिंता की लकीरें खिंच गई थी। यह देश था इराक। इस देश में शिया बहुसंख्यक थे और सुन्नी अल्पसंख्यक। लेकिन अल्पसंख्यक होते हुए भी सुन्नी शिया पर शासन कर रहे थे।
चूंकि शिया केंद्रित इस्लामिक क्रांति ने दुनिया भर का ध्यान अपनी ओर खींचा था, इसलिए इराक की सरकार को डर था कि यह क्रांति इराक में इसी तरह के विद्रोह का कहीं आगाज न कर दे। इसी डर का नतीजा था कि 1980 में ईरान इराक के बीच जंग छिड़ गई। यकीन मानिए, यह जंग आठ सालों तक चली। इतनी लंबी जंग इसलिए मुमकिन हो सकी क्योंकि इस जंग को लड़ने के लिए सऊदी अरब और कुवैत जैसे कई सुन्नी बहुल मुल्क इराक को सालों तक आर्थिक मदद पहुंचाते रहे। सऊदी अरब का स्वार्थ था कि किसी भी तरह ईरान को कमजोर किया जाए और मध्य पूर्व के दारोगा जैसी उसकी हैसियत बरकरार रहे। धीरे धीरे मध्य पूर्व की बादशाहत हासिल करने के लिए ये दोनों ही देश उस क्षेत्र में गुटबाजी करने लगे। कुछ देश सऊदी अरब के गुट में चले गए तो कुछ ईरान के गुट में। अभी भी समर्थन और सलाह के लिए कुछ देश ईरान तो कुछ सऊदी अरब की ओर देखते हैं। सऊदी अरब के पाले में यूएई, मिस्र, जॉर्डन वगैरह हैं, जबकि ईरान की तरफ सीरिया और इराक जैसे देश। लोकतांत्रिक व्यवस्था को स्थापित करने की एक बानगी 2010-11 में भी देखने को मिली, जब इस दौरान अरब देशों में सत्ता के खिलाफ विरोध प्रदर्शन हुए। ट्यूनीशिया से शुरू हुई इस क्रांति को अरब स्प्रिंग कहा गया था। इस क्रांति का सबसे बड़ा मकसद राजशाही तानाशाही को उखाड़ फेंकना था। यह ट्यूनीशिया से शुरू होकर यमन, लीबिया, मिस्र जैसे देशों में फैला। ये वो देश हैं जहां तानाशाही सरकार का बोलबाला था। इस क्रांति का सऊदी अरब ने पुरजोर विरोध किया था। सऊदी अरब ने डंके की चोट पर कहा कि वह लोकतांत्रिक परिवर्तन के पक्ष में बिल्कुल भी नहीं है। इन घटनाओं के चलते भी ईरान और सऊदी अरब के बीच तलखी में इजाफा हुआ, क्योंकि इस क्रांति को भी इस्लामिक क्रांति से प्रेरित माना गया। पिछले पंद्रह सालों में लगातार कुछ घटनाओं के चलते सऊदी अरब और ईरान के बीच मतभेदों में तेजी आई है। दोनों ही देश दशकों से शीत युद्ध लड़ रहे हैं, लेकिन अभी तक कोई ऐसी घटना नहीं हुई है कि इनके बीच असल में कोई जंग हो। अब आइए अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। ईरान और सऊदी अरब की दुश्मनी के बाद आज की दूसरी कहानी भी मध्य पूर्व एशिया से ही जुड़ी है। मध्य पूर्व एशिया में एक और देश है यमन। यह देश उत्तर में सऊदी अरब और पूर्व में ओमान से लगा हुआ है। बाकी दो दिशाओं में यह पानी से घिरा है। इसके पश्चिम में लाल सागर है और दक्षिण में अदन की खाड़ी। अब आप पूछेंगे कि किन वजहों से हम आज यमन का जिक्र कर रहे हैं। दरअसल मध्य पूर्व में इस्लामिक स्टेट की तरह आपने एक और विद्रोही गुट का नाम सुना होगा। ये हूती विद्रोही कहलाते हैं। यमन में सक्रिय ये विद्रोही भी हमेशा चर्चा में रहते हैं। अभी हाल ही में फिर से यमन के सुरक्षा बल और हूती विद्रोहियों के बीच भीषण लड़ाई हुई।
इसमें सौ से ज्यादा लड़ाकों की मौत होने की बात कही गई है। इसलिए आज आपको हूती विद्रोहियों की कहानी सुनाएंगे और ये भी बताएंगे कि सुरक्षा बलों और विद्रोहियों के बीच हालिया लड़ाई की क्या वजहें हैं। पहले कहानी हूती विद्रोहियों की। हमने पहली कहानी में आपको बताया कि इस्लामिक दुनिया में मुस्लिम कैसे शिया और सुन्नी में बटे हैं और मध्य पूर्व में अक्सर लड़ाई की वजह यही धार्मिक बंटवारा है। मिडिल ईस्ट का देश यमन भी इसी का शिकार है। शिया मुस्लिमों में एक संप्रदाय है जायदी। इनकी धार्मिक मान्यताएं असल में ईरान, इराक और लेबनान के शियाओं की तुलना में सुन्नी मान्यताओं के ज्यादा करीब हैं। बावजूद इसके यह यमन में सुन्नी विचारधारा के विस्तार के खिलाफ है। जायदी संप्रदाय मानने वालों ने यमन में करीब एक हजार साल तक राज किया। इस शासन की शुरुआत आठ सौ तिरानवे ईस्वी में हुई, जो उन्नीस सौ बासठ तक कायम रहा। उन्नीस सौ बासठ में अंतिम जायदी शासक इमाम अहमद की हत्या के बाद इनका राज खत्म हो गया। यहीं से यमन के मौजूदा हालात की इबारत लिखी जाने लगी। इस पूरी कहानी में एक अहम किरदार है अली अब्दुल्ला सालेह। सालेह उन्नीस सौ अठहत्तर में यमन के राष्ट्रपति बने। चूंकि सालेह सुन्नी मान्यताओं को मानने वाले हैं, इसीलिए सुन्नी और शियाओं के बीच भेदभाव किया जाने लगा। नतीजतन शियाओं में असंतोष पैदा हुआ और उनमें बगावती सुर बुलंद होने लगे। यहां यह भी जान लीजिए कि उन्नीस सौ अठहत्तर में सालेह जिस यमन के राष्ट्रपति बने, वह मौजूदा यमन का उत्तरी और पश्चिमी इलाका था। इसे यमन अरब गणराज्य या उत्तरी यमन कहा जाता था। इस क्षेत्र में शिया की आबादी ज्यादा थी। मौजूदा यमन के दक्षिण और पूर्वी हिस्से में कम्युनिस्टों की सरकार थी। अरब दुनिया का यह पहला देश था जहां कम्युनिस्ट की सरकार थी। इस क्षेत्र को दक्षिणी यमन कहा गया। अंग्रेजों से आजादी के बाद उन्नीस सौ उनहत्तर में इस हिस्से में कम्युनिस्ट विचारधारा की सरकार बनी थी। जिस पार्टी की सरकार थी उसका नाम था यमनी सोशलिस्ट पार्टी, लेकिन विचारधारा में अंतर के चलते पार्टी में दो फाड़ हो गया, जिसका नतीजा गृह युद्ध के रूप में देखने को मिला। जनवरी उन्नीस सौ छियासी में दक्षिणी यमन में गृह युद्ध छिड़ गया। इसके बाद ही मई उन्नीस सौ नब्बे में यमन के दोनों हिस्से का एकीकरण हो गया। अब्दुल्ला सालेह इस एकीकृत यमन के पहले राष्ट्रपति बने, लेकिन उन्नीस सौ नब्बे के दशक में ही उत्तरी शहर सैदा में एक छात्र आंदोलन शुरू हुआ। द बिलीविंग यूथ नामक संगठन के बैनर तले यह आंदोलन शुरू हुआ, जिसके मुखिया हुसैन बेदरदीन अल हूती थे, इसलिए इसे हूती आंदोलन का नाम दिया गया। हूती यमन में एक जनजाति का नाम है। यह आंदोलन राष्ट्रपति सालेह के खिलाफ शियाओं में बढ़ते गुस्सा का नतीजा था। हजार साल तक राज करने वाले शिया मान्यता वाले जायदी संप्रदाय के हाशिए पर चले जाने के चलते शियाओं ने आवाज बुलंद की थी।
अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहे जायदी समुदाय के लोग अपने हक की मांग कर रहे थे। जब सालेह ने उनकी मांगों को अनसुना कर दिया, तब बेदरदीन अल हूती ने सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। साल 2004 में एक अहम मोड़ आया, जब आंदोलन के नेता हुसैन बेदरदीन अल हूती को यमन की सेना ने मार दिया। इसके बाद उत्तरी यमन में हूती विद्रोह भड़क उठा। इन विद्रोहियों ने यमन के कई ठिकानों पर कब्जा कर लिया। साल 2010 में विद्रोहियों और सरकार के बीच युद्ध विराम पर समझौता हुआ, लेकिन समझौता ज्यादा दिनों तक नहीं टिका, क्योंकि इस क्षेत्र में बहुत जल्दी ही एक क्रांति की शुरुआत हुई। इसे अरब स्प्रिंग या अरब क्रांति का नाम दिया गया, जिसका जिक्र हमने पहली कहानी में भी किया था। ट्यूनीशिया से शुरू होने वाली इस क्रांति ने पूरी अरब दुनिया में तहलका मचा दिया था। दिसंबर 2010 में एक सब्जी विक्रेता ने सरकार के खिलाफ आवाज उठाते हुए खुद को आग लगा ली। इसे लोगों ने इस कदर हाथों हाथ लिया कि पूरी अरब दुनिया हिल गई। यही क्रांति 2011 में यमन पहुंची। राजशाही के खिलाफ लड़ रहे हूती विद्रोहियों को एक बड़ा मौका हाथ लगा और सालेह की सरकार खतरे में आ गई। सालेह को हटाने की आवाज उठने लगी। आखिरकार सालेह को कुर्सी छोड़नी पड़ी। अब्दारब्बूह मंसूर हादी देश के दूसरे राष्ट्रपति बन गए। हादी सरकार के सामने भ्रष्टाचार, बेरोजगारी, खाद्य संकट जैसी बुनियादी समस्याएं थी और साथ ही अलकायदा जैसे आतंकी गुटों से निपटना एक बड़ी चुनौती भी। कुल मिलाकर स्थिरता की उम्मीद से जिस नई सरकार का गठन किया गया था, वह असल काम करने में नाकाम रही। सरकार की इस प्रशासनिक नाकामी का फायदा उठाते हुए हूती विद्रोहियों ने देश के उत्तरी प्रांत सदा और उसके आसपास के इलाकों पर कब्जा कर लिया। कहानी में ट्विस्ट तब आया जब हादी सरकार को सत्ता से हटाने के लिए विद्रोहियों ने उस सालेह खेमे से हाथ मिला लिया जिसे वे अपना दुश्मन मानते थे। इसके बाद हूती विद्रोही 20 साबित हुए और 2014 में यमन की राजधानी सना पर नियंत्रण स्थापित कर लिया। 2015 में विद्रोहियों ने प्रेसिडेंशियल पैलेस पर कब्जा कर लिया। हालात इतने बिगड़ गए कि राष्ट्रपति हादी को देश छोड़कर भागना पड़ा। वह मदद मांगने सऊदी अरब चले गए। सऊदी अरब ने साथ दिया भी। 2015 से ही वह यमन में हूती विद्रोहियों के खिलाफ लड़ रहा है। इस लड़ाई में अमेरिका, ब्रिटेन और फ्रांस ने भी सऊदी अरब का साथ दिया। बावजूद इसके विद्रोहियों ने यमन के लगभग एक तिहाई हिस्से पर कब्जा कर लिया है। यहां तक कि सऊदी अरब से लगे सीमा क्षेत्र का भी उल्लंघन किया गया है। ये विद्रोही अब सऊदी अरब के लिए भी खतरा बन रहे हैं। 2017 में एक ऐसा भी वक्त आया जब सालेह ने विद्रोहियों का तीन साल पुराना साथ छोड़ने का ऐलान किया।
इसलिए विद्रोहियों ने सालेह पर धोखे का आरोप लगाते हुए उनकी हत्या कर दी। यह लड़ाई अब तक चल रही है और इसमें हजारों लोगों की जान जा चुकी है। हूती विद्रोहियों और सुरक्षा बलों के बीच हालिया लड़ाई की बात करें तो विद्रोही गुट मारिब शहर पर कब्जा करना चाहते हैं। सना शहर के पूर्व में स्थित यह शहर तेल के मामले में संपन्न क्षेत्र माना जाता है। अगर इस पर कब्जा हो जाता है तो इससे विद्रोहियों की ताकत और ज्यादा बढ़ जाएगी। इस देश में जारी लड़ाई के कारण यहां मानवीय संकट भी खड़ा हो गया है। स्थानीय लोगों को अपने घर छोड़कर दूसरे देशों में शरण लेनी पड़ी है। अब सवाल है कि इस लड़ाई के मायने क्या हैं। अगर यमन की बात करें तो यह सामरिक रूप से बेहद अहम है, क्योंकि यह लाल सागर को अदन की खाड़ी से जोड़ने वाले एक जल डमरू मध्य पर स्थित है। यहां से दुनिया के ज्यादातर तेल वाहक जहाज गुजरते हैं। इस देश में अस्थिरता के चलते पैदा हुए हालात पश्चिमी देशों के लिए चिंता का विषय है। हूती विद्रोही एक के बाद एक तेल के ठिकानों पर कब्जा कर रहे हैं। ये ठिकाने उनकी कमाई का जरिया बन रहे हैं, लेकिन ऐसे में पश्चिमी देशों में इसकी कीमत बढ़ने की आशंका भी जताई जा रही है। अब बात करते हैं अंतिम खबर की, द किंगडम ऑफ Eswatini. दुनिया भर में ऐसे कई देश हैं जो अपने अजीबो गरीब नियम कानूनों के लिए मशहूर हैं। अफ्रीका में एक ऐसा ही देश है जहां के अजब गजब कानूनों के बारे में जानकर आप हैरान हो जाएंगे। आपने आमतौर पर शहरों और सड़कों के नाम बदलने की खबर तो सुनी होगी, लेकिन किसी देश का नाम बदल गया हो यह शायद ही सुना होगा। मगर यहां के राजा ने देश का नाम ही बदल डाला। आज हम एक ऐसे देश की कहानी सुनाएंगे जहां अभी भी पूरी तरह राजतंत्र कायम है। हालांकि दुनिया भर से बहुत पहले ही पूरी तरह की राजशाही व्यवस्था खत्म कर दी गई है, लेकिन आज भी अफ्रीका के इस देश में पूरी तरह से राजशाही सत्ता लागू है। यह है अफ्रीका के दक्षिण में स्थित देश Eswatini, जो पहले स्वाजीलैंड के नाम से जाना जाता था। यह एक लैंडलॉक्ड कंट्री है जिसके उत्तर पूरब में मोजाम्बिक है और बाकी दिशाओं में इसकी सीमा दक्षिण अफ्रीका से लगती है। यह अफ्रीकी देश न केवल दुनिया के गरीब देशों की फेहरिस्त में शामिल है, बल्कि क्षेत्रफल के लिहाज से भी बहुत छोटा है। अब ये कितना छोटा है ये भी देख लेते हैं। उत्तर से दक्षिण तक इसकी लंबाई करीब 200 किलोमीटर है, जबकि पूरब से पश्चिम तक की लंबाई मात्र 130 किलोमीटर है। इसका कुल क्षेत्रफल सत्रह हजार तीन सौ चौंसठ स्क्वायर किलोमीटर है, मतलब राजस्थान के जोधपुर जिले से भी छोटा। इस देश की कुल आबादी करीब 15 लाख है, यानी उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले से आधी आबादी।
स्वाजीलैंड का मतलब होता है राजाओं की भूमि। यहाँ की मुख्य आबादी नृजातीय स्वाजियों की है। 18वीं सदी के मध्य में इस साम्राज्य की स्थापना की गई, लेकिन दूसरे बोर युद्ध के बाद 1903 में यहाँ अंग्रेजों का कब्जा हो गया। ये बोर युद्ध क्या है? इन क्षेत्रों में बोर किसानों को कहा जाता है। 1880-81 में पहला बोर युद्ध हुआ था, लेकिन इसका कोई असर नहीं होने के बाद 1899 में अंग्रेजी साम्राज्य और कुछ बोर स्टेट्स के बीच युद्ध हुआ। इस समय इन प्रांतों की खानों से हीरे और सोने निकलने की बात सामने आई थी, इसलिए अंग्रेजों ने आक्रमण कर दिया। इस लड़ाई के बाद स्वाजीलैंड पर अंग्रेजों ने कब्जा कर लिया। 1903 से 1968 तक स्वाजीलैंड पर ब्रिटेन का शासन रहा। 1968 में इस देश को आजादी मिली। मौजूदा राजा तीन दशक से भी ज्यादा वक्त से सत्ता में है। प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति सब कुछ यही हैं। मतलब 1973 से इस देश में राजनीतिक दलों पर प्रतिबंध लगा दिया गया है और संसदीय चुनावों में भाग लेने से रोक दिया गया है। यह देश कई वजहों से बदनाम है। इस देश में हर साल अगस्त सितंबर महीने में महारानी की मां के शाही गांव में उमलांगा सेरेमनी फेस्टिवल होता है। इसमें दस हजार से ज्यादा अविवाहित लड़कियां और बच्चियां शामिल होती हैं। इस फेस्टिवल में राजा के सामने ये लड़कियां डांस करती हैं। इन्हीं लड़कियों में से राजा अपनी रानी चुनते हैं। चौंकाने वाली बात यह है कि ये लड़कियां बिना कपड़ों के ही राजा और उसकी पूरी प्रजा के सामने डांस करती हैं। हालांकि इस प्रथा की काफी आलोचना हुई है। इस फेस्टिवल में हिस्सा न लेने वाली लड़कियों के परिवारों को जुर्माना देना पड़ता है। इसी प्रथा का नतीजा है कि मौजूदा राजा मसवाती तृतीय ने अब तक कुल पंद्रह शादियां की हैं। पंद्रह रानियों से मसवाती के कुल तीस बच्चे हैं। वहीं मसवाती के पिता सोभुजा की 125 रानियां थीं। इसके अलावा इस देश के राजा पर लगातार ये आरोप लगते रहे हैं कि वो खुद बेहद शान और शौकत से रहते हैं, जबकि उनके देश में एक बड़ी आबादी बेहद गरीब है। इस देश की 60 फीसदी आबादी गरीबी रेखा से नीचे जिंदगी गुजारने को बेबस है, लेकिन राजा की संपत्ति में हर साल इजाफा हो रहा है। यहाँ की एक बड़ी आबादी एड्स और टीबी जैसे रोगों से जूझ रही है। लोकतांत्रिक व्यवस्था के अभाव में यहाँ के नागरिकों का विकास सुनिश्चित नहीं हो पा रहा। यही वजह है कि यहाँ के लोग सड़कों पर आ गए हैं। सड़कों पर उतर के सत्ता के खिलाफ वे प्रदर्शन कर रहे हैं। लोगों की मांग है कि राजशाही व्यवस्था को खत्म कर लोकतांत्रिक व्यवस्था लाई जाए, ताकि लोग अपनी पसंद की सरकार का चुनाव कर सकें। अब सवाल है कि इन्होंने देश का नाम क्यों बदला? इस देश का पुराना नाम स्वाजीलैंड था, लेकिन साल 2018 में देश की आजादी के 50 साल पूरे होने पर यहाँ के राजा ने नाम बदलकर द किंगडम ऑफ Eswatini रख दिया। बताया जा रहा है कि राजा मसवाती अपने देश का नया नाम काफी समय से देना चाहते थे।
साल 2017 में संयुक्त राष्ट्र को संबोधित करते हुए और उससे भी पहले साल 2014 में स्वाजीलैंड की संसद के उद्घाटन के वक्त भी उन्होंने अपने देश के लिए Eswatini नाम का इस्तेमाल किया था। राजा ने नाम बदलने के पीछे तर्क दिया है कि लोग उनके देश के पूर्व नाम को स्विट्जरलैंड के नाम से जोड़कर कंफ्यूज हो जाते हैं, लिहाजा उन्होंने स्वाजीलैंड का नाम बदलकर Eswatini रख दिया, जिसका मतलब है स्वाजियों की भूमि। तो Duniya Is Hafte कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। अगले एपिसोड में फिर नई खबरों के साथ आपसे मिलेंगे। आपको ये प्रोग्राम कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। नमस्कार।